तो बाई इस वीडियो में हम देखेंगे एक थर्मो स्टील वाटर बॉटल जो की मैंने फ्लिप कार्ट से परचेस की है 542 रूपीज में तो चलिए जल्दी से इसे अन्बॉक्स गर के देख लेते हैं कि इसकी क्वालिटी कैसी है इस बॉटल में हमें 18 आवर्स तक का होट और कोल्ड इंसुलेशन मिल जाता है और यह पेक्सपो ब्रैंड की वैक्यू इंसुलेटेड बॉटल है जिसमें काफी अच्छा अट्रेक्टिव मैट फिनिश मिल जाता है रफ एंड टफ क्रेनाइट मार्बल जैसी कोटिंग की गई है इस पर जैसे बॉटल का लुप भी काफी अमेजिक लगता है और पेक्सपो एक इंडियन ब्रांड है जो काफी अच्छी क्वालिटी में इंसुलेटेड बॉटल्स एफोर्डबल प्राइस में आफर करते हैं वर्रा पहले तो इस तरीके की बॉटल इंडिया में बनती ही नहीं थी मिल्टन एन अदर ब्रांड की बॉटल जो बिलती है इस तरह की वो तो जाइना से इंपोर्ट की जाती है पर पेक्सपो की सभी बॉटल्स इंडिया में ही मैनुफेक्चर होती है पेक्सपो की सारी स्टील बॉटल एक जैसी नहीं होती है कई सारी Paxpo bottles देखने में एक जैसी लगती है पर उनके size, price and features में काफी difference है सबसे सिस्ती वाली uni steel bottles single layer steel की बनी होती है जिसमें कोई भी insulation नहीं मिलता है इसमें normal bottle की तरह ही cold water थोड़ी देर में गर्म हो जाता है इन bottles को fridge bottle या sports bottle कहते हैं दूसरी वाली bottles में आपको 18 hours तक का insulation मिलता है और मैंने यही वाली bottle खरी दिये और इसका price 400 से 700 के बीच रहता है depending on the size and offer और तीसरी variety जिसमें 24 hours तक का insulation मिल जाता है और इसका price in compare थोड़ा ज़्यादा रहता है और यह bottle 700 से 1000 रोपीस के around मिलती है यह वाली bottle सबसे ज़्यादा अच्छी quality की होती है और इस bottle की paint coating भी ज़्यादा durable रहती है इसमें कई सारे colors भी available है Paxpo की सारी insulated water bottles का link में description में डाल दूँगा वीडियो और अच्छा ना होतो है और वीडियो को like कर देना चैनल को भी subscribe कर देना